Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ किचन की कुछ छोटी मोटी टिप्स जो कि किचन में हमारे काफ़ी ज़्यादा मदद करती हैं, मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहती हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको भी ज़रूर पसंद आएंगी। अगर पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। टिप नंबर वन, घर में फ्लोर पर आप देखेंगे अक्सर पोछा लगाने के बाद भी काफ़ी सारे कीड़े वगैरह दिखाई पड़ते हैं, वो नहीं आए उसके लिए यहाँ पे टिप शेयर कर रही हूँ। तो कोई सा भी जो लिक्विड आप यूज़ करते हैं अपने घर में वो आप करें, साथ ही उसमें एक चीज़ हम ऐसा ऐड करेंगे जिसकी वजह से आपको कीड़े वगैरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर एक एम्प्टी बॉटल ले ली है मैंने, जो लाइसॉल की पुरानी बॉटल मेरे पास थी। इसमें पहले हम पानी फिल करेंगे क्योंकि जो हमारे पास लिक्विड आते हैं वो कई बार बहुत ही ज़्यादा कंसनट्रेटेड होते हैं, तो उनको आप डाइल्यूट करके भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नीमली का हर्बल लिक्विड यूज़ कर रही हूँ जो काफ़ी कंसनट्रेटेड होता है, उसकी स्मेल भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। तो उसको मैं जनरली डाइल्यूट करके यूज़ करती हूँ क्योंकि हम इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं, तो उससे प्रॉपर इसका जो क्लीनिंग प्रोसेस है वो रहेगा, बट आप इसको डाइल्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक ग्लास में पहले पानी डाला है और फिर उसमें जितना पानी डाला था उतना ही मैंने ये नीमली वाला लिक्विड डाला है। और अब हम ये डालने वाले हैं जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो है नमक। आप यहाँ पे मोटा वाला नमक भी डाल सकते हैं या बारीक जिस तरह से मैंने डाला है वो डाल सकते हैं। साथ ही फिटकरी भी ऐड की जा सकती है और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। थोड़ा सा मैंने पानी और ऐड किया है क्योंकि नमक इसमें अच्छे से घुल जाए उसके लिए। और ये देखिए हमारा लिक्विड बनकर रेडी है और ये लिक्विड हमारा देखिए कितना कम ही यूज़ हुआ है और काफ़ी इफ़ेक्टिव भी है ये वाला लिक्विड। तो आप इस तरह से इसको बनाकर स्टोर कर सकते हैं और यूज़ करें। नेक्स्ट टिप मेरी है चिलीज़ को लेकर। ग्रीन चिली बार बार हाथ से काटना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है, बट अगर आप इनको ऐसे ही कट करके रख देते हैं तो वो जल्दी ख़राब भी हो जाती हैं। तो आपकी मिर्चें सेफ भी रहें और आपको बार बार काटनी भी नहीं पड़े, उसके लिए यहाँ पे सिंपल सी टिप शेयर कर रही हूँ। जैसे मार्केट से हम सब्जी लाते हैं, मिर्चें आ जाती हैं बट वो ख़राब हो जाती हैं अगर हम उन्हें यूज़ नहीं करते तो। तो यहाँ पर मेरे घर में मिर्चें बहुत कम लगती हैं, बट बड़ी मिर्चों को मैं स्लिट करके या फिर पूरी की पूरी भी डाल देती हूँ कई बार। बट कुछ चीज़ों में हमें हल्का सा तीखा चाहिए ना, उसके लिए आप यहाँ पे ये टिप ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपके घर में मिर्चें बहुत यूज़ होती हैं तब तो ये बहुत काम आने वाली है। यहाँ पर मैंने मिर्चों को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और अब मैं इसको चॉपर में लेके बारीक बारीक चॉप कर लूँगी। आप चाहे तो ग्राइंड भी कर सकते हैं, थोड़ा सा और बारीक हो जाएगा। तो ये सारे मैंने ले लिए हैं चॉपर में, इसको हम अच्छे से बारीक चॉप कर लेंगे जितना बारीक हो सकता है।
ये मिर्चें थोड़ी सी मोटी थी और बीज भी इनके थोड़े से हार्ड थे तो ये इस तरह से चॉप हुआ है, आप बारीक भी कर सकते हैं। अब इसको इस तरह से स्टोर करेंगे तो ये ख़राब हो जाते हैं तो इसके लिए यहाँ पे इनको थोड़ा सा हम प्रोसेस करेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल के साथ में आप थोड़ी सी हींग वगैरह भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पर ऐसा कुछ ऐड नहीं कर रही हूँ। जस्ट मैं मिर्चों को इसमें फ्राई करूँगी। तो मैंने थोड़ा सा नमक डाला है कि नमक और ऑयल दोनों प्रिजर्वेटिव का काम करते हैं। तो यहाँ पे नमक जो मॉइस्चर होता है उसको भी एब्जॉर्ब करने का काम करता है। उसके बाद जो मिर्चें थी चॉप की हुई वो मैंने इसमें ऐड कर दी हैं और अब इसको दो तीन मिनट हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे यहाँ पे ऑयल के साथ में। उससे होगा क्या कि जो एक्सेस मिर्ची में पानी वगैरह होगा वो एब्जॉर्ब हो जाएगा और वो थोड़ी सी ड्राई हो जाएंगी। साथ ही नमक और ऑयल है इसमें तो काफ़ी लंबे टाइम तक आप इसको प्रिजर्व करके रख सकते हैं। आप मिर्चों को पहले जब धोएं तो उनको थोड़ा सा ड्राई ज़रूर कर लें। अगर उसमें पानी रहा तो आपको ये कुकिंग टाइम थोड़ा ज़्यादा लगने वाला है, तो आप उनको अच्छे से ड्राई कर लें, फिर ग्राइंड करें और फिर इस तरह से ऑयल में भून लें। इसमें आप नमक की क्वांटिटी ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जितना नमक और ऑयल ज़्यादा रहेगा उतना ज़्यादा ये चलेगा। तो यहाँ पर मैंने जस्ट हल्के से नमक और ऑयल के साथ इसे भून लिया है। अब इसे हम इस तरह से गैस बंद करके छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा फिर आप किसी भी क्लीन एयर टाइट बॉटल में इसे फिल करके रख लें और ये 15 से 20 दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। आप इसे फ्रिज में या फ्रिज के बाहर दोनों तरह से रख सकते हैं, बट एक बार अगर आपने फ्रिज में रख दिया फिर आप इसे बाहर नहीं रखें, मतलब जिस जगह पे आपने रखा है वहीं पर कंटिन्यूटी में रखें। अगर फ्रिज में रखते हैं तो बस अपना थोड़ा सा निकाल के फिर फ्रिज में रख दीजिए तो ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से आप भी ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल रहता है अगर आपकी चिलीज़ रेडी हैं। नेक्स्ट टिप मेरी उन पेरेंट्स के लिए जिनके बच्चे बहुत छोटे हैं और खाने में थोड़ा सा मुश्किल करते हैं, बट आजकल के बच्चे चीज़ खाना बहुत पसंद करते हैं, बट हर चीज़ में हम उन्हें चीज़ दे नहीं सकते हैं क्योंकि इतना भी ज़्यादा हेल्दी नहीं है वो। बट हाँ, पनीर हम उनको ज़रूर दे सकते हैं। तो आज की जो टिप है वो इसी तरह की है कि आप उनको पनीर देंगे बट उन्हें लगेगा आपने उनको चीज़ दिया है। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ चीला या आप डोसा भी कह सकते हैं। ये मूंग दाल का है, मूंग दाल के अलावा और भी एक दो दालें हैं इसमें। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। ऊपर से आप जो भी स्प्रेड लगाते हैं बच्चों को जो पसंद है वो लगा लें। उसके बाद यहाँ पर जब पनीर आप इसमें डालें तो आप क्यूब्स में नहीं करें, ना उसको मैश करके डालें, जस्ट इस तरह से आप ग्रेट करके डालेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, अभी भी ये चीज़ जैसा ही लग रहा है, बट जब आप इसको थोड़ा सा हीट में रहने देंगे तो ये बिल्कुल स्टिकी सा हो जाता है, जिस तरह का कि चीज़ होता है। तो आप इस तरह इसको कर लें और इसको फोल्ड कर दिया जैसे हमने। उसके बाद इसको थोड़ी देर और कुक होने दें और जब आप इसको सर्व करेंगे ना तो आप इसके अंदर देखेंगे कि चीज़ जैसा ही टेक्सचर रहेगा और बच्चों को टेस्ट में तो ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है। तो इस तरह से आप पनीर को भी सैंडविच या फिर चीला या डोसा के बीच में स्टफ़ कर सकते हैं और बच्चों को बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा आप उन्हें पनीर खिला रहे हैं। इसके साथ आप वेजिटेबल डाल सकते हैं। फिलिंग में आप ऑरिगेनो वगैरह डाल दें तो उनको पिज़्ज़ा वाली फीलिंग आएगी। तो इस तरह से आप कर सकते हैं।
आज की लास्ट टिप मेरी है इलायची को लेकर, जो हरी इलायची होती है, ग्रीन कार्डिमम। इसका यूज़ बहुत सारी स्वीट रेसिपीज़ में होता है, खीर हलवे में भी आप कर सकते हैं। तो इसको जब हम ग्राइंड करते हैं तो बहुत अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाती है, उसके लिए हम शुगर का यूज़ करते हैं। बट अगर आपको शुगर नहीं ऐड करना तो आप डायरेक्टली इनको तवे पर इस तरह से रोस्ट कर लें। ये देखिए मैंने रोस्ट कर दी है और उनका हल्का सा कलर ज़रूर चेंज हो जाता है, बट ये काफ़ी अच्छे से फूल भी जाती हैं और काफ़ी अच्छे से क्रिस्प हो जाती हैं। इसके बाद इसे ठंडा कर दिया है। यहाँ पर एक बोनस टिप दूंगी, जैसे तवा मेरा गर्म था और मुझे ये लहसुन छिलनी थी तो मैंने ये गर्म तवे में इस तरह छोड़ दी हैं, गैस बंद है और इनको इस तरह से कर देंगे तो इनका छिलका क्रिस्प हो जाता है, फिर आप लहसुन बहुत ईजिली छिल सकते हैं। तो ये एडिशनल टिप थी यहाँ पर। अब यहाँ पर जो हमारी इलायची है वो एकदम ठंडी हो चुकी है। अब इसको ले लेंगे हम एक ग्राइंडिंग जार में और अच्छे से इसको बारीक ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छा पाउडर हमें मिल जाता है इससे, और इसमें हमें शुगर भी ऐड नहीं करनी पड़ी है। तो किसी भी चीज़ में अगर आपने शुगर नहीं डालनी तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो बस आज का वीडियो यहीं पर मैं एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप्स ज़रूर पसंद आई होंगी। कौन सी टिप आपको पसंद आई और कौन सी नई टिप्स आप यूज़ करते हैं अपनी किचन में, मेरे साथ ज़रूर शेयर किया कीजिए। अगर आप नए हैं चैनल पे, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए बस आज के लिए बाय, फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ में।